Everyone, this is Neha and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप आप बहुत बढ़िया होंगे। स्वागत है आपका आपके अपने चैनल स्टडी विद ईस्ट 24x7 पर। आज हमारा जीके एंड जीएस का नया टॉपिक या नया कुछ नए क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करते हैं। जीके एंड जीएस जो है वो BPSC 2.0 फेज 2 के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सारे जीके एनसीईआरटी से लिए हुए हैं। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं आज का क्लास और पढ़ते हैं कुछ नए क्वेश्चंस को। हमारा पहला क्वेश्चन है, October and November where are the most rain in these two months. October and November में बहुत ज़्यादा रेन होता है यानी बारिश होती है। इन दो महीनों में सबसे ज़्यादा कहाँ होती है, यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन, ये बारिश सबसे ज़्यादा कहाँ होती है? अक्टूबर एंड नवंबर में जो बारिश होती है वो होती है तमिलनाडु में। और इस बारिश को क्या बोलते हैं? रिट्रीटिंग मानसून, है ना, रिट्रीटिंग मानसून कहते हैं जब अक्टूबर एंड नवंबर में जो वो बारिश होती है वो तमिलनाडु वाले क्षेत्र में होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the area with annual rainfall less than fifteen fifty centimetre in a year is. एक वर्ष में 50 सेंटीमीटर से कम वार्ष-, वार्षिक वर्षा वाले क्षेत्र कौन सा है? यानी कहाँ पर 50 सेंटीमीटर से कम बारिश होती है पूरे साल भर में, तो कहाँ होती है? लेह में। आंसर will be Leh. अगला क्वेश्चन है, Nagpur receive scanty rainfall because it is located in which direction with respect to Sahyadri mountain. यहाँ पर पूछा जा रहा है कि नाग-, नागपुर में, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, नागपुर में अल्प वर्षा होती है। क्यों होती है? अल्प वर्षा का मतलब क्या है? कम वर्षा होती है, क्योंकि यहाँ सह्याद्री पर्वत के संदर्भ में किस दिशा की ओर स्थित है? नागपुर जो है वो सह्याद्री पर्वत के दिशा में किस दिशा में स्थित है, यानी सह्याद्री पर्वत के किस तरफ स्थित है नागपुर शहर। और यहाँ पे क्या होती है? बहुत ही कम वर्षा होती है। तो आंसर क्या होगा? लीवार्ड साइड, यानी पीछे की ओर सह्याद्री माउंटेन के क्या पड़ता है? नागपुर शहर पड़ता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which soil have the attribute of crack and shrink in a dry condition. किस मिट्टी में शुष्क स्थिति में दरारें और सिकुड़न के गुण होते हैं? यानी आपको बताना है कि कौन सी ऐसी सॉइल है जो कि कैसी हो जाती है, सूख जाती है, उसमें दरारें पड़ जाती हैं। कौन सी सॉइल है? ब्लैक सॉइल कहेंगे या ब्लैक क्ले सॉइल, काली मिट्टी की मिट्टी आंसर होगा। अब आपको यहाँ पे ये बताना है, कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिएगा कि काली मिट्टी कौन-कौन से स्टेट में पाई जाती है और काली मिट्टी में पाए जाने वाली जो प्रमुख फसलें हैं वो कौन सी हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। In which year was the project tiger programme launch? Project tiger कार्यक्रम किस वर्ष में शुरू किया गया? तो आंसर क्या होगा? 1973। यानी एग्जैक्ट आंसर अगर देखा जाए तो one first of April 1973 to promote the conservation of tiger. यानी प्रोजेक्ट टाइगर कब स्टार्ट किया गया था? जब 1973 में ईयर है और एग्जैक्ट आंसर है 1 अप्रैल 1973। किस लिए स्टार्ट किया गया था? कंजर्वेशन ऑफ टाइगर या प्रोटेक्शन ऑफ टाइगर। टाइगर क्या हो रहा था? टाइगर की संख्या धीरे धीरे खत्म हो रही थी, तो उसको प्रमोट करने के लिए, टाइगर को बचाने के लिए ये प्रोग्राम को लॉन्च किया गया था, ठीक है। सिक्स क्वेश्चन है हमारा, the period by which the entire country in India come under the south west monsoon. देखिए हमारे देश में जो ज़्यादातर वर्षाएं होती है ना, वो किसके कारण होती है? साउथ वेस्ट मानसून की तरह के वजह से होती है, ठीक है ना। तो इसको हम क्या बोलेंगे? दक्षिणी पश्चिमी मानसून के तहत भारत का पूरा देश किस अवधि में आता है, यानी जो मानसून सीजन स्टार्ट होता है उसके बारे में आपको बताना है कि कब स्टार्ट होता है। तो फर्स्ट ऑफ जून से टेंथ ऑफ जून के बीच में हमारे देश में मानसून आ जाता है और वर्षाएं शुरू हो जाती है। ये कौन से, किस कारण होती है और इसको क्या बोलते हैं? साउथ वेस्ट मानसून कहते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which is the reason for the red colour of the red soil. आपको यहाँ पे बताना है कि रेड सॉइल का जो रेड कलर है वो क्यों है, यानी लाल मिट्टी के लाल रंग का कारण क्या है। आंसर क्या होगा? आयरन एंड ऑक्साइड, यानी आयरन और उसके ऑक्साइड के कारण लाल मिट्टी का कलर लाल है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which of the following river is name as Dakshin Ganga. Dakshin Ganga किस रिवर को हम बोलते हैं? तो गोदावरी को बोलते हैं। गोदावरी क्या है? गंगा के बाद अगर कोई सबसे ज्यादा दूरी तय करती है, जिसकी जर्नी बहुत ज्यादा दूर चलती है, वो कौन सी है? गोदावरी है, ठीक है ना। तो गोदावरी को इसीलिए दक्षिण गंगा कहते हैं। और ज्यादातर ये कहाँ फ्लो करती है? साउथ इंडिया में फ्लो करती है। Where the river Godavari originated, यहाँ पे आपको बताना है नाइन्थ क्वेश्चन में कि गोदावरी नदी कहाँ से निकलती है। तो answer will be Trimbakeshwar plateau in Nashik district of Maharashtra, यानी त्र्यंबकेश्वर प्लेट्यू से कौन निकलता है? गोदावरी रिवर निकलता है, है ना, जो कि नासिक डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state is the largest producer of lignite in India. Bharat में लिग्नाइट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो आंसर will be Tamil Nadu, यानी तमिलनाडु में सबसे ज्यादा लिग्नाइट पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, तो Hutti gold mine are located in the state, यानी हुटी गोल्ड माइन किस स्टेट में पाया जाता है? तो आंसर क्या होगा? कर्नाटक, यानी कर्नाटक के रायचूर डिस्ट्रिक्ट में क्या पाया जाता है? हुटी गोल्ड माइंस, ठीक है। What is the sand use to generate nuclear energy? परमाणु ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए उपयोग में किए उपयोग में लिए जाने वाले रेत कौन सी है? तो जैसे परमाणु ऊर्जा यानी जन, न्यूक्लियर एनर्जी को जब जनरेट करते हैं तो उसमें सैंड का यूज होता है, तो वो कौन सा सैंड है आपको यहाँ पे बताना है। तो आंसर क्या होगा? मोनाजाइट सैंड। मोनाजाइट सैंड का यूज किया जाता है किसके लिए? परमाणु ऊर्जा उत्पन्न करने के लिए, यानी use to generate nuclear energy. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है Panna is famous place in Madhya Pradesh, it is famous for, यानी पन्ना जो है मध्य प्रदेश का एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान है। ठीक है, यह इसके लिए प्रसिद्ध है, किस लिए प्रसिद्ध है? क्योंकि वहां पे डायमंड माइंस है, डायमंड माइंस एंड टेम्पल्स है। ठीक है, यानी पन्ना में क्या है? डायमंड माइंस है। पन्ना, पन्ना में एक टाइगर रिजर्व या कुछ इस तरह का भी अभी हाल में आया था कि बनाया गया है, तो वो भी है, उसको इसके उसका एक डिटेल में वीडियो बनाऊंगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। In West Bengal Raniganj is associated with, Paschim Bengal में रानीगंज किसके साथ जुड़ा हुआ है? यानी रानीगंज जो शहर है वो किससे जुड़ा हुआ है, किस लिए प्रसिद्ध है? तो कोल रिजर्व के लिए। कोल रिजर्व के लिए क्या प्रसिद्ध है? वेस्ट बंगाल का रानीगंज। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state where the huge deposition of uranium recently found. आपको यहाँ पे बताना है कि यूरेनियम के विकास विशाल भंडार हाल ही में किस राज्य में पाए गए हैं? तो आंसर क्या होगा? राजस्थान। राजस्थान का सीकर डिस्ट्रिक्ट। यानी यूरेनियम का <clears throat> यूरेनियम क्या है? यूरेनियम का जो यहाँ पर बताया गया है कि यूरेनियम बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया गया है किस स्टेट में? तो राजस्थान का सीकर डिस्ट्रिक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, currently which of the following state of India producing maximum crude petroleum, यानी वर्तमान में निम्नलिखित में से भारत का कौन सा राज्य अधिकतम कच्चे पेट्रोल का उत्पादन करता है? तो कौन करता है? सबसे ज्यादा कौन करता है? राजस्थान। यानी currently which of the following state of the India produce maximum crude oil, यानी क्रूड ऑयल यानी कच्चे तेल का उत्पादन उत्पादक राज्य कौन सा है? तो राजस्थान है। और इसके बाद कौन होगा? Assam and Gujarat, followed by Assam and Gujarat. Jadugoda mine are famous for, Jadugoda खानों के लिए प्रसिद्ध है। जादूगोड़ा जो खान है वो किस लिए प्रसिद्ध है? तो क्या होगा? यूरेनियम डिपोजिशन के लिए प्रसिद्ध है। और वो कहाँ है? सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट ऑफ झारखंड में। यानी जादूगोड़ा माइन कहाँ है? झारखंड में है। झारखंड में कहाँ है? सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट में। ठीक है ना, किस लिए प्रसिद्ध है? यूरेनियम डिपोजिशन के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, why is the state of Gujarat largest producer of salt in India? Bharat में गुजरात राज्य नमक का सबसे बड़ा उत्पादक क्यों है? ठीक है ना, अब आपने दांडी यात्रा के बारे में सुना होगा जो कि अहमदाबाद से दांडी सी शोर तक गया था। किसने किया था? महात्मा गांधी जी ने स्टार्ट किया था। वो आंदोलन किस लिए था? नमक के कानून को के खिलाफ। अंग्रेजों ने नमक पर भी टैक्स लेना शुरू कर दिया था, इसलिए क्या हुआ था, उन्होंने ये यात्रा की थी। तो ये भी कहाँ हुआ था? गुजरात में हुआ था। और यहाँ पे पूछा जा रहा है कि गुजरात में नमक क्यों ज़्यादा उत्पाद उत्पाद यानी मतलब प्रोडक्शन क्यों होता है, क्यों लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है साल्ट का गुजरात? तो वह आंसर क्या होगा? It has extensive dry coast, इसमें व्यापक सूखा तट है। ड्राई कोस्ट के कारण वहाँ पे नमक बनाया जाता है। और नमक बनाने में कौन सा प्रोसेस इन्वॉल्व होता है? इवोपोरेशन के थ्रू नमक बनाया जाता है। Gujarat lies in sub tropical high pressure zone में, इसी कारण यहाँ का जो कोस्ट होता है वो ड्राई होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the oldest oil field in India is in. Bharat में सबसे पुराना तेल क्षेत्र किस क्षेत्र में है? तो आंसर क्या होगा? डिगबोई यानी आसाम। डिगबोई एक जगह है आसाम में, वहां पर सबसे पुराना ऑयल, सबसे पुराना ऑयल फील्ड है, यानी भारत का सबसे पुराना तेल का क्षेत्र है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state possesses biggest coal reserve. किस राज्य में भारत का सबसे बड़ा कोयला भंडार है? तो आंसर क्या होगा? झारखंड। झारखंड में क्या है? भारत का सबसे बड़ा कोयला भंडार पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, which state of India has largest reserve of monazite which, which with a high thorium content. उच्च थोरियम सामग्री के साथ भारत के किस राज्य में मोनाजाइट का सबसे बड़ा भंडार है? मोनाजाइट क्या है? ए टाइप्स ऑफ सैंड। तो कहाँ पर है ये? केरला में, यानी केरला में सबसे ज्यादा मोनाजाइट सैंड पाया जाता है, जिसमें सबसे उसकी उसमें थोरियम की मात्रा बहुत ज्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, Ankleshwar is famous for. Ankleshwar किस लिए फेमस है? तो किस लिए है फेमस? पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री के लिए। अंकलेश्वर जो एक गुजरात में जगह है, है ना, वहां पर क्या, क्या किस लिए फेमस है वो? पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री के लिए। यानी अंकलेश्वर कहाँ है? भरूच डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में है। और किस लिए फेमस है? पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री के लिए। According to census of India 2011 report, what percent is the population living in a rural area? जो सेंसस हुआ था 2011 में, हर 10 साल पे सेंसस होता है ना, यानी भारत की जन जनगणना की रिपोर्ट में 2011 की रिपोर्ट के अनुसार ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले जनसंख्या कितने प्रतिशत है? यानी यहाँ पे पूछ रहा है कि कितने परसेंट लोग 2011 के जनगणना के अनुसार गांवों में रहते हैं। तो आंसर क्या होगा? 68.84%। ये सेंसस, सेंसस जो हुआ था 2011 उसके मुताबिक है। अब तो बहुत चेंज हो गया होगा डेटा, लेकिन ये यहाँ पर पूछा, पूछ रहा है 2011 के सेंसस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग है ना। तो यहाँ पे 68.84 हर 10 साल में आता है, तो 2021 में आने वाला था, बट कोरोना के कारण वो टल गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year in which state is the literacy rate of women is highest? किस राज्य में महिलाओं की साक्षरता दर सबसे अधिक है? तो आंसर क्या होगा? केरला। यानी सबसे <clears throat> लिटरेट स्टेट अगर बोला जाए, सबसे पढ़ा लिखा राज्य भी कौन सा है? केरला है। और वहाँ पे वीमेन जो है वो वीमेन भी सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी हैं, यानी परसेंटेज वाइज देखा जाए तो 95.2% और स्टेट कौन सा है? केरला, है ना। आपको कमेंट सेक्शन में बताना है कि लोएस्ट, लोएस्ट लिटरेसी रेट किस स्टेट का है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, as per the census 2011 the density of population in India is, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में जनसंख्या का घनत्व कितना है, यानी आपको बताना है कि पर स्क्वायर किलोमीटर में कितने लोग रहते हैं भारत में। तो आंसर क्या होगा? टू था, two eighty two, three eighty two person per square kilometre, यानी ये इस कितना पर स्क्वायर किलोमीटर का मतलब क्या हो गया कि एक किलोमीटर में इतने लोग कर रहते हैं भारत में, यानी ये 382 person per square kilometre is the answer of this question. तो ये थे आज के क्वेश्चन। आशा करती हूँ आपको लेक्चर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो please do like, share and subscribe to my channel. बने रहिए आपके अपने चैनल स्टडी विथ ईज 24/7। तब तक के लिए thank you so much for watching. Bye.